Hello everyone, class 10th mathematics का चैप्टर नंबर 6 त्रिभुज प्रश्नावली 6.5 हम सॉल्व कर रहे हैं। प्रश्न नंबर 6, एक समबाहु त्रिभुज ए बी सी की भुजा टू ए है, उसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात कीजिए। हमने एक त्रिभुज बना लिया है, माना ये एक समबाहु त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी। शीर्ष लंब यानी शीर्ष से आधार पर डाला गया लंब, हमने शीर्ष से आधार पर लंब डाल लिया ए डी, तो इसकी भुजा टू ए है, समबाहु त्रिभुज है तो ये भी टू ए होगी, ये भी टू ए होगी, और जो बी सी है, ये जो टोटल है ये भी टू ए होगी, इसकी पूरी भुजा की लंबाई। शीर्ष से इस जो शीर्ष से डाला गया लंब है वह आधार को क्या करता है, समद्विभाजित, इसलिए ये भी ए और इस भुजा की लंबाई भी ए। तो हमें क्या करना है, हमें ए डी जो शीर्ष लंब डाला है इसकी लंबाई ज्ञात करनी है। चूंकि ए डी क्या है, शीर्ष लंब है, चूंकि ए डी शीर्ष लंब है इसलिए जो कोण डी होगा इधर भी, और ये क्या होंगे, 90 डिग्री, इसलिए कोण डी बराबर हो जाएगा 90 डिग्री। तो त्रिभुज कौन सा, त्रिभुज ए डी सी में, हम इस वाले त्रिभुज को ले रहे हैं, त्रिभुज ए डी सी में, अतः त्रिभुज ए डी सी में पाइथागोरस प्रमेय से हम इसमें क्या यूज करेंगे, त्रिभुज ए डी सी में कोण डी समकोण है और ए सी कर्ण है, तो हम पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करेंगे। त्रिभुज ए डी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय में कर्ण का वर्ग यानी ए सी का वर्ग बराबर हो जाएगा A D plus D C का वर्ग, ए डी का वर्ग प्लस डी सी का वर्ग। ए सी का मान हमें दिया गया है टू ए, मान रख देंगे इसमें, टू ए का वर्ग बराबर हो जाएगा ए डी हमें निकालना है, ए डी का वर्ग प्लस डी सी दिया गया हमें ए, ए का वर्ग। टू ए का वर्ग करेंगे तो हम क्या आ जाएगा, चार दो दूनी चार ए स्क्वायर बराबर A D square plus A square. इसको हम इधर लाएंगे तो ये इधर प्लस का इधर आके माइनस का, चार A square minus A square बराबर आ जाएगा ए डी स्क्वायर। और चार एक ए स्क्वायर गया तो यहाँ पर रह जाएगा तीन ए स्क्वायर बराबर ए डी स्क्वायर। जब हम ए डी का वर्ग हटाएंगे तो इधर क्या है, क्या आ जाएगा, अंडर रूट में आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, ए डी स्क्वायर बराबर आ जाएगा अंडर रूट तीन ए स्क्वायर। हम इसको हल करेंगे तो ए का वर्ग घट जाएगा वर्गमूल की वजह से और अंडर रूट तीन ए बच जाएगा। तो ए डी स्क्वायर बराबर क्या रह जाए, सॉरी ये ए डी था, ए डी बराबर क्या रह जाएगा, ए डी बराबर रह जाएगा अंडर रूट तीन ए। इसको हम सीधा करके लिख लेंगे, ए डी बराबर अंडर रूट तीन ए। जब इसका हम वर्गमूल लेंगे तो ए स्क्वायर का वर्गमूल ए और तीन का अंडर रूट तीन ए। ये आ गई हमारे ए डी का मान। हमें प्रश्न में शीर्ष लंब ए डी यानी शीर्ष लंब का मान ही हमें निकालना था। अतः इसे प्रॉपर तरीके से लिखेंगे, अतः शीर्ष लंब की लंबाई अंडर रूट तीन ए होगी। यही हमारा आंसर होगा। प्रश्न नंबर सात, सिद्ध कीजिए कि एक समचतुर्भुज की भुजाओं के वर्गों का योग उसके विकर्णों के वर्गों के योग के बराबर होता है। हमने क्या किया, सबसे पहले एक समचतुर्भुज बना लिया ए बी सी डी। हमें क्या सिद्ध करना है, जो समचतुर्भुज की भुजाएं हैं इनके वर्गों का योग, और हमने ये इसके विकर्ण बनाए, विकर्ण ए सी और विकर्ण बी डी इनके वर्गों के योग के बराबर होता है, ये हमें सिद्ध करना है। ये इनका बिंदु है ओ, ये वाला कोण भी नब्बे डिग्री, ये वाला कोण भी नब्बे डिग्री, इधर ये वाला भी और ये भी। समचतुर्भुज के चारों कोण नब्बे डिग्री के होते हैं। तो चलिए हम इसे सॉल्व करना शुरू करते हैं। सॉल्यूशन, सबसे पहले क्या लिखेंगे, जो प्रश्न में दिया गया है।
दिया है ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है। जब समचतुर्भुज है तो ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए, इसलिए ए बी बराबर बी सी के बराबर सी डी बराबर डी ए। माना ये समीकरण नंबर एक। और कोण ओ बराबर नब्बे डिग्री, इसको हम समीकरण नंबर दो मान लेंगे। समचतुर्भुज में क्या होता है, जो विकर्ण है ये एक यहाँ पर क्या है, समद्विभाजित, एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। तो क्या होगा, ओ बी बराबर ओ डी और ओ सी बराबर ओ ए के, यानी जिस बिंदु पर विकर्ण एक दूसरे को काटते हैं उससे ओ ए की दूरी और ओ सी की दूरी भी समान होती है, ओ बी की और ओ डी की दूरी भी समान होती है, यानी ये एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। ओ बी बराबर ओ डी, जब सम-, समचतुर्भुज है तो ये सब हम पहले से ही लिख लेंगे। ओ बी बराबर ओ डी और ओ सी बराबर ओ ए के या ओ ए बराबर ओ सी के। इसको हम समीकरण नंबर चार मान लेंगे। अब हमें क्या सिद्ध करना है, सिद्ध करना है हमें कि जो समचतुर्भुज की चारों भुजाएँ हैं इनके वर्गों का योग, यानी A B square plus B C square plus C D square plus D A square किसके बराबर है, इनके वर्गों के विकर्णों के योग के बराबर है। ये हमें सिद्ध करना है। यहाँ पर लिख लेंगे जो सिद्ध करना है, A B square plus B C square plus C D square plus D A square बराबर है विकर्ण, विकर्ण ए सी का वर्ग, ए सी स्क्वायर प्लस विकर्ण बी डी का वर्ग, बी डी स्क्वायर। ये हमें सिद्ध करना है। उपपत्ति अब कैसे सिद्ध करेंगे, हमें क्या करना है, इसमें चार त्रिभुज बन रहे हैं, एक समकोण त्रिभुज है ये ओ सी बी, इसी प्रकार समकोण त्रिभुज है ओ सी डी या ओ डी सी, और एक ये ओ ए बी और ओ डी ए, ये सब क्या है, ये समकोण त्रिभुज है। तो हम एक त्रिभुज को ले लेंगे, इसमें से हम लेंगे त्रिभुज ओ डी सी, ये ये वाला त्रिभुज लेंगे त्रिभुज ओ डी सी में, क्योंकि हमने सबसे पहले दिया है इसमें हमने ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी ए लिख लिया, तो हम हमें सिर्फ क्या करना है, हमें सिर्फ इसमें से एक त्रिभुज को लेना है। त्रिभुज ओ डी सी में। ओ डी सी में क्या है, कोण ओ बराबर नब्बे डिग्री, ये वाला कोण जो हमें दिया गया है कोण ओ बराबर नब्बे डिग्री। तो जब एक कोण नब्बे डिग्री है तो हम इसमें क्या यूज करेंगे, हम इसमें पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। अतः पाइथागोरस प्रमेय से पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, ओ डी का वर्ग प्लस ओ सी का वर्ग किसके बराबर हो जाएगा, ये सबसे बड़ी भुजा है सी डी, ये इसका विकर्ण होगा, तो ओ डी का वर्ग प्लस ओ सी का वर्ग विकर्ण के वर्ग के बराबर पाइथागोरस प्रमेय से ओ डी का वर्ग प्लस ओ सी का वर्ग बराबर सी डी का वर्ग। हम ओ डी को क्या लिख सकते हैं, O D, O D B D की आधी है, इसी प्रकार ओ सी ए सी की आधी है। तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि ओ सी बराबर, चूंकि ओ सी बराबर क्या है, ए सी बटा दो और ओ डी बराबर क्या है, A D B D B D की आधी है, तो यहाँ पर लिख लेंगे बी डी बटा दो। तो ये मान हम यहाँ पर लिख रखेंगे तो ओ ओ ओ डी को क्या लिखेंगे, बी डी बटा दो इसका वर्ग प्लस ओ सी को ए सी बटा दो का वर्ग किसके बराबर हो जाएगा, सी डी का वर्ग।
बी डी बटा दो का वर्ग क्या हो जाएगा हमारा, बी डी स्क्वायर बटे चार, दो दूनी चार, ये वाला, चूंकि ओ सी बराबर ए सी बटा दो और ओ डी बराबर, ये हमने ब्रैकेट में कारण लिख दिया जो यहाँ पर लिखा। बी डी बटा बी डी स्क्वायर बटा दो दूनी चार प्लस ए सी स्क्वायर बटा दो दूनी चार बराबर हो जाएगा सी डी स्क्वायर। यहाँ से हम क्या करेंगे, इसे एलसीएम ले लेंगे चार, तो क्या हो जाएगा बी डी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग बटे चार बराबर सी डी का वर्ग। तो बी डी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग बराबर फोर सी डी का वर्ग, फोर गुना सी डी का वर्ग। तो बी डी का वर्ग प्लस ए सी का वर्ग बराबर चार बार लिख लेंगे, सी डी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग प्लस सी डी का वर्ग, चार बार लिख लिया। अब हम जो समीकरण एक है, समीकरण एक से मान यहाँ पर रखने पर, यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक से मान रखने पर। समीकरण एक देख लेते हैं। समीकरण एक में ए बी बराबर बी सी बराबर सी डी बराबर डी है, तो एक बार ए बी लिख देंगे सी डी की जगह, एक बार बी सी, सी डी और डी ए, यह मान हम यहाँ पर लिखेंगे। तो B D square plus A C square बराबर क्या हो जाएगा, A B square plus B C square plus C D square plus D A square. और यही हमें सिद्ध करना था। हमें सिंपल क्या करना है, सिंपल एक त्रिभुज को लेना है और उसमें हमें मान रख देने हैं जो हमने ऊपर दिए लिखे हैं। समीकरण नंबर एक से हमें मान रख देने हैं। हमें चारों त्रिभुज को लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और हमारा प्रश्न आसानी से सॉल्व हो गया। यानी जो प्रश्न में दिया गया था कि समचतुर्भुज की भुजाओं के वर्गों का योग उसके विकर्णों के वर्गों के योग के बराबर होता है, यही हमने सिद्ध कर दिया। विकर्णों के वर्ग का योग B D square plus A C square बराबर किसके सिद्ध कर दिया, ए भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर सिद्ध कर दिया।